आप सबको डा.रजनीरमण झा, सह आचार्य संस्कृत विभाग, राजकीय महारानी सुदर्शन कन्या महाविद्यालय बीकानेर का नमस्कार स्वीकार। हमने दशकुमारचरित के अष्टम उच्छ्वास में उच्छ्वास में यहाँ तक पढ़ लिया था कि चंद्रपालित जो है वह जो कि पड़ोस के राज्य अश्मक के मंत्री इंद्रपालित का पुत्र है, वह राजा अनंत वर्मा के पास आता है और उसके हृदय पर अपना अधिकार जमा लेता है मीठी मीठी बातें करके। उसी तरह से जैसे कि दूसरे चाटुकार जमा लेते हैं। उसमें यह भी बताया कि जब वह शिकार पर शिकार की बात करे तो शिकार की प्रशंसा करने लगे, जब जुए की बात करे तो जुए की प्रशंसा करने लगे, और जब स्त्री की बात करें, स्त्री प्रसंग करें तो इसी को वह सही ठहराने लगे। और इसी इसी में हमने कल पढ़ा था। अब आगे वह कह रहे हैं कि जो स्त्री की बात चल रही थी वो आगे उसमें कहते हैं कि जो पुरुष अलब्धोपलब्धि नहीं उत, उत्कृष्ट शरीर संस्कारात सुभग वेशतया लोक संभावनीयता, कि जो वह जैसे कोई व्यक्ति किसी स्त्री को आकर्षित करना चाहता है तो वह अपने शरीर का बड़ा श्रृंगार करता है। उत्कृष्ट शरीर संस्कारात, तो उस शरीर को इसमें बहुत अच्छी तरह से सजा सजाया सजाता है। तो सुभग वेशतया, उसका वेश भी बड़ा सुंदर वो आ, आ, कोशिश करता है कि उसका वेश बढ़िया रहे, कपड़े अच्छे पहने हुए, सुवेशतया। तो लोक संभावनीयता, इससे क्या होता है तो उस व्यक्ति में एक संभावनीयता, आदर, उस प्रभावशालिता उत्पन्न होती है कि लोग उसको कहते हैं अरे देखो कितना सुंदर कपड़ा पहन रखा है इसने। वो पहना किस लिए है? उस स्त्री को आकर्षित करने के लिए। लेकिन अच्छे कपड़े पहनने वाले के प्रति जो बढ़िया ढंग से अच्छे कपड़े पहन के रहता है उसके प्रति लोगों का ध्यान जाता ही है। तो लोग भी कहने लगते हैं कि देखो इसकी संभावना बढ़ जाती है, उसका आदर बढ़ जाता है कि उसने इतने अच्छे कपड़े पहन रखे हैं। अब परम सुहृत प्रियत्वम, और उसको आ, उसके मित्र जो होते हैं वो आ, आ, उसका मित्रों के प्रति स्नेह बढ़ जाता है। मित्रों के प्रति स्नेह क्यों बढ़ता है? स्वाभाविक है कि वो मित्रों के बीच ये कहना चाहता है कि देखो मैं उस स्त्री के प्रति आकर्षित हूँ, वह भी मेरे प्रति आकर्षित है, तो यह बताना चाहता है अपने मित्रों को। तो एक तो ये बात हुई, दूसरे मित्र उसमें कुछ मदद कर सकते हैं, करते भी हैं, तो इसलिए मित्रों के प्रति उसका प्रेम बढ़ जाता है। इसके बाद आगे कहते हैं गरीयसी परिजन व्यपेक्षा। परिजनों का यानी नौकर चाकरों का जो आदर होता है वह गरीयसी बढ़ जाता है। नौकर चाकरों के प्रति आदर क्यों बढ़ जाता है? एक एक तो ये है कि वह एक अलग ही दुनिया में चला जाता है। तो दूस हर के, किसी के प्रति उसका प्रेम हो जाता है, बढ़ने लगता है। दूसरी बात यह है कि नौकर चाकर जो है वो कहीं भेद न खोल दें, इसलिए उनके प्रति वह ज़्यादा ही प्रेम करने लगता, आदर करने लगता है, ताकि वे चुप रहें। ऐसा यही समझ में आ रही है बात तो। और स्मित पूर्वाभिभाषित्वम, और उसका बोलना कैसा हो जाता है? मधुर मधुर हो जाता है। स्मित पूर्व भाषी, वो मुस्कुरा कर बोलता है। स्मित पूर्व भाषित्वम, मुस्कुरा कर बोलता है। उद्रिक्त सत्वता, अंतरात्मा में जो सत्वता, उसके अंतरात्मा है वह उसमें क्या है? उद्रिक्त, उसमें उत्फुल्लता आती है, प्रसन्नता आती है। आगे कहते हैं दाक्षिण्यानुवर्तनम, और जो शिष्टाचार से दाक्षिण्य मतलब शिष्टाचार से क्या करने लगता है? दाक्षिण्यानुवर्तनम, व्यवहार करने लगता है। अपत्योत्पादनेनो भय लोक श्रेयस्करत्वमिति, और अपत्य का, संतान का उत्पादन होता है, संतान पैदा होती है, तो इससे इस लोक और उस लोक, मतलब इस लोक धरती और परलोक दोनों में कल्याण उसको प्राप्त होता है। ऐसा हमारे यहाँ बहुत वो मान्यता है, बहुत बड़ी मान्यता है कि संतान पैदा होती है तो व्यक्ति का परलोक जो है वो सही हो जाता है, और इस लोक में भी संतान होने से खुशी मिलती है, इसलिए यह लोक भी सुधरता है और परलोक भी सुधरता है। यहाँ तक हो गया स्त्री का प्रसंग। अब आगे कहते हैं कि जब वह पान करता है, मद्यपान करता है, सुरापान करता है, तो नानाविध रोग भंग पटीय सा अमास वाना मा सेवनात् स्पृहणीय अवयवोवस्थापनम। तो वह मद्यपान करता है तो इसको वह बताता है कि तो यह यौवन को स्थिर रखता है, यह बताता है। क्या कहा? स्पृहणीय यौव यवयोवस्थापनम, ये जो यौवन है इसको यह स्थिर रखता है। कैसे? तो कहते हैं कि नानाविध रोग भंग पटीय सा पटीयसाम आसवानाम सेवनात्, नाना प्रकार के आसव होते हैं, अलग अलग तरह के आसव होते हैं। आसव मतलब सुरा, शराब। तो नाना तो ये क्या होते हैं कि ये जो आसव होते हैं, ये अलग अलग रोगों में दवा के रूप में भी काम करते हैं। अलग अलग प्रकार की मदरा, मदिरा अलग अलग बीमारियों को दूर करने में प्रभावशाली होती है। तो इस प्रकार से जो जो रोग दूर होगा तो यौवन बना ही रहेगा। चुस्त, यौवन से तात्पर्य यहाँ चुस्ती है फुर्ती है, वो बना ही रहेगा। तो इसलिए वह यौवन को स्थिर रखने वाला, वाली हो जाती है वो मदिरा। अहंकार प्रकर्षाद अशेष दुख तिरस्करणम और अहंकार प्रकर्षाद जो आत्मसंतुष्टि होती है, अहंकार प्रकर्षाद, जो अपने अहम की प्रकर्ष होती है, तुष्टि होती है, आत्मसंतुष्टि होती है तो इससे क्या होता है, प्रकर्षाद अशेष दुख तिरस्करणम, हर प्रकार की चिंता क्या हो जाती है दूर हो जाती है। यह हर प्रकार की चिंता को समाप्त कर देती है, क्योंकि यह आत्मसंतुष्टि की प्रभावपूर्ण समझ को उत्पन्न करती है। अहंकार प्रकर्षात, अहंकार जो अब मुझे किस बात से संतुष्टि मिलेगी इसको वह समझ लेता है और वही काम करता है जिससे आत्मसंतुष्टि मिलती है। तो आत्मसंतुष्टि की समझ को उत्पन्न करती है ये मदिरा, क्योंकि मुझे इसी से मदिरा से ही संतुष्टि मिलती है। और अहंकार प्रकर्षात, जो किसी भी प्रकार के आ, का जो अहंकार है वो आ, वो जो है उसका उसकी संतुष्टि होती है। तो प्रकर्षात अशेष दुख तिरस्करणम, सभी प्रकार की चिंताएँ समाप्त हो जाती हैं। दुख किस बात से होता है? कभी आपने ध्यान दिया, दुख होता है जब आपके मनोनुकूल बात नहीं हो, तो आपके अहंकार की तुष्टि नहीं हुई। तो ये जो मदिरा है वो अहंकार की तुष्टि करती है। तुष्टि किस अर्थ में? उस समय आदमी अपने को हर उस वस्तु के साथ, हर उस वस्तु का स्वामी समझने लगता है जिससे उसका दूर दूर तक कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन हर चीज़ के वो स्वामित्व तो अपने आप को मालिक समझने लगता है संसार से, तो उसको संसार का तो वो उसके अहंकार की तुष्टि होती है। तो अहंकार की तुष्टि होती है तो उसकी चिंता जो है वह दूर हो जाती है। प्रकाश अंग जरा अंगज राग दीपनाद अंगनोपभोग शक्ति संदुक्षणम। और यह क्या होता है इसके साथ ही यह सुंदर व्यक्ति यह सुंदर युवतियों का उपभोग करने के लिए व्यक्ति की क्षमता को उत्तेजित करती है। यह जो राग होता है, व्यक्ति में राग होता है ना, जिसको हम कह सकते हैं कि किसी के प्रति आसक्ति जो होती है उसको बढ़ाती है यह मदिरा।
उस राग को उद्दीप्त करती है और जो जो स्त्री का उपभोग करने की क्षमता इससे बढ़ जाती है। जो सुंदर युवतियों का उपभोग करने के लिए व्यक्ति की क्षमता को उत्तेजित करती है, क्योंकि यह राग के उद्दीपन को बढ़ाती है। राग का उद्दीपन बढ़ा मतलब राग जो है, जो आसक्ति है वो बढ़ी और वो उत्तेजना हुई और स्त्री का उपभोग करने की क्षमता बढ़ गई। इसलिए आपने ध्यान दिया होगा, यदि समाचार भी कभी पढ़ने में मिलता है तो जो इस तरह की कामुकता भरी घटनाएँ होती हैं, आपने ध्यान दिया होगा, वे लोग शराबी ज़्यादातर होते हैं। तो शराब जो है कामोत्तेजना को बढ़ाती है। तो ये कहीं तो अपराध है, और लेकिन ये जो चाटुकार है, अपराध करने के लिए उकसाता है, ये जो चाटुकार है चंद्रपाली, तो वो उसको गुण के रूप में देखता है कि अरे इससे तो आपका यौवन बढ़ता है, स्त्री को का उपभोग करने की क्षमता बढ़ती है, इस तरह से आ, आ, उसको गुण बताने लगता है। फिर आगे कहते हैं, अपराध प्रमार्जनान मनः शल्योन्मार्जनम। अपराध प्रमार्जनात्, किसी भी प्रकार की अपराध की स्मृति को साफ कर देती है। आ, मैंने कोई अपराध किया है, आ, वो जो मेरे अंदर शूल की तरह गड़ रहा है, शराब पीते ही वो ख़त्म। तो कहते हैं अपराध की स्मृति को प्रमार्जन कर देती है, हटा देती है। तो इससे क्या होती है बात निकाल फेंकती है, मन तो मन में चुभे किसी भी प्रकार के शूल को निकाल फेंकती है। क्योंकि जब अपराध की स्मृति ही खत्म हो गई कि मैंने क्या अपराध किया, तो वो शूल की तरह गड़ेगी कैसे? तो इसलिए यह अपराध की स्मृति को समाप्त कर देती है। और जो वो जो मन में शूल, मनः शल्योन्मार्जनम, जो मन में शूल गड़ रहा था वो उसका उन्मार्जन कर देती है, उसको उखाड़ देती है। अषाढ़ संशिविर अनर्गल प्लापर विश्वासोपबृंहणम। इसके बाद और आगे क्या कहते हैं कि यह आत्मविश्वास की भावना को बढ़ाती है। अपराध अषाढ़ संशिविर अनर्गल प्लापर विश्वासोपबृंहणम, कि यह आत्मविश्वास की भावना को बढ़ाती है, विश्वासोपबृंहणम। किस प्रकार? तो कहते हैं कि स्वतंत्र चर्चा से प्रेरणा के द्वारा जो ऋजुता मिलती है, यानी सरलता होती है। अषाढ़ संशिविर अनर्गल प्रलापे, जब इस शराब के नशे में व्यक्ति बात करता है तो धूर्तता से भरी बात नहीं करता है, तो क्या करता है? अषाढ़ संशिविर, मूर्खता से भरी बात नहीं करता है, अनर्गल प्रलाप है, चर्चा अनर्गल है मतलब ऐसी बात करता है जिस पर कोई बंधन नहीं है, अनर्गल प्रलाप करता है। तो अनर्गल प्रलाप का मतलब जिस पर कोई बंधन नहीं है, इसका मतलब है कि जो उसके भीतर में है वो निकलता है। तो इस तरह से क्या हुआ कि जो बात सच्ची है वही उसके भीतर से निकलती है। तो इस तरह से क्या उसमें धूर्तता का अभाव है, ये मान रहा है। तो अशाठ्य संशिभीर जो मूर्ख के द्वारा नहीं कही गई है, ऐसे स्वतंत्र विचार के द्वारा जो सरलता है वह आत्मविश्वास को प्रेरित करता है। जो अशाठ्य संशिभी का अर्थ हुआ कि जो वह बात करता है वह मूर्ख के द्वारा कही हुई बात नहीं होती है, और वह अनर्गल अनर्गल प्रलाप है, जो प्रलाप है वो जो बोलना होता है उसका वह अनर्गल होता है, मतलब स्वतंत्र होता है। तो स्वतंत्र होता है तो इस तरह से क्या होता है कि वह बिना बिल्कुल सरलता की बात करता है, सरल व्यक्ति जिस तरह से बोलते हैं उस तरह से वह बोलता है। तो इस तरह से क्या होता है कि उसके अंदर प्रलापर विश्वासोपबृंहणम, उसके अंदर विश्वास बढ़ता है, आत्मविश्वास की भावना बढ़ती है, क्योंकि वह सरलता से बोलता है और उसकी बातों में ऋजुता होती है, जो मूर्खता नहीं होती है। तो इसलिए उसको लगता है कि मैं अच्छी तरह बोला और उससे उसका आत्मविश्वास बढ़ रहा है। मत्सरानुबंधा बंधादानंदक तानता, यह अमिश्रित यानी शुद्ध खुशी देती है। अनु अननुबंधा आनंदक तानता, जो खुशी है वह मिली जुली नहीं है, अननुबंध है, यानी बिल्कुल शुद्ध खुशी मिलती है इससे। क्यों? तो कहते हैं मत्सरा मत्सरानुबंधान आनंदक तानता, कि उससे मत्सरानु अनुबंध, ईर्ष्या जो है वो समाप्त हो जाती है। जो शराबी होता है उसकी ईर्ष्या दूसरों के प्रति समाप्त हो जाती है, इसलिए वह जो खुशी प्राप्त करता है वह वास्तविक खुशी है, उसमें कोई प्रकार का मिश्रण नहीं है। जैसे कि इसके उपभोग से व्यक्ति अपने इंद्रियों के विषय से निर्बाध खुशी प्राप्त करता है। शब्दादि नाम इंद्रियार्थानाम सातत्य सातत्य नानुभव, यह अपने शब्द आदि विषयों को अपने इंद्रियों के द्वारा, इंद्रियों का जो अर्थ है, इंद्रियों का जो विषय है उसका वह इस सातत्य अनुभव करता है। जो शब्द रूप, रस, गुण और गंध है ना, जिस अपने चार ज्ञान, पाँच ज्ञानेंद्रियों के जो विषय हैं तो इन पाँचों ज्ञानेंद्रियों के द्वारा उनके उनके जो विषय हैं उनको वह लगातार अनुभव करता है, अच्छी तरह से अनुभव करता है, ये है इसमें। इसके बाद यह व्यक्ति के मित्रों की सीमा को बढ़ाता है। कहते हैं कि संविभागशीलतया सुहृद वर्ग संवर्गणम, यह मित्रों की सीमा को बढ़ा देता है। मित्र बढ़ने लगते हैं दारू पीने वाले सारे। अनुपमानम लावण्यम, अंगों में बहुत सुंदरता, अतुल्य सुंदरता आ जाती है। अनुत्तराणि विलसितानि, अजय विलासिता यानी प्रसन्नता पद क्रियाकलापों को यह देती है। जो इसके जो विलास हैं, ये जो अपनी बात कहता है, विलास में किसी थोड़े समय के लिए जो आनंद भोग की बात होती है, वो कभी दबाई नहीं जा सकती, वो अजेय है उसकी जो अनुत्तराणी, न दबा कोई उसकी उसका उसका जवाब नहीं दे सकता, वो उसके उस विलास की खुशी ही अलग है। और भयार्ति हरणाच संग्रामिकत्वमिति, और आ, किसी भी प्रकार का भय समाप्त हो जाता है इसमें, इसलिए व्यक्ति संग्राम के लिए भी तैयार रहता है। अच्छे अच्छे योद्धा जो हैं वो शराब पी लेते हैं ताकि उनका जो भय है वह समाप्त हो जाता है और फिर वो युद्ध करने लगते हैं। तो इस तरह से हमने कुछ और पढ़ा, अब शेष हम आगे पढ़ेंगे। धन्यवाद।